So hello guys, welcome to Essentials of Medical Science. My name is Mohit, I am an MBBS intern और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं intermuscular spaces के बारे में। लास्ट वीडियोस थी अपर लिम्ब के ऊपर जो हमने कवर की थी, वो था डेल्टोइड मसल और रोटेटर कफ वाली वीडियोस जो मैंने इस वाले मेथड से कवर की थी। तो intermuscular spaces की बात करते हैं तो नाम से ही आपको पता चल गया होगा, इंटरमस्कुलर नाम में ही छुपा हुआ है सब, मतलब मसल्स के बीच में क्या है, कुछ स्पेसेस हैं। तो हमारे जो अपर लिम्ब है उसका जो स्कैपुलर रीजन होता है उसके अराउंड में क्या होता है ना, जो मसल्स होती हैं उनके बीच में कुछ स्पेसेस बन जाते हैं जिसको हम intermuscular spaces बोलते हैं। इंटरमस्कुलर याद रखना, इंट्रामस्कुलर नहीं है, मतलब मसल के बीच में नहीं है, ये एक ही मसल के बीच में नहीं है। इंटर मतलब दो, दो या उससे ज़्यादा अलग अलग मसल्स के बीच में कुछ स्पेसेस बने हुए हैं जिसको हम intermuscular spaces यहाँ पे बोल रहे हैं। तो these are the potential spaces, these are the potential spaces formed between, किस किस के बीच में बन रहे हैं ये? Long head of triceps brachii, अभी दिखाऊंगा डायग्राम में सब समझ आ जाएगा, अभी एक बार नाम सुन लो बस। किस किस के बीच में बन रहा है? Long head of triceps brachii, medial aspect of humerus, teres minor या फिर सबस्कैपुलरिस। दो क्यों लिखे मैंने? टेरिस माइनर जो है ये हमारे स्कैपुला के पीछे से ओरिजिन लेती है, तो ये पीछे की तरफ बाउंड्री बनाएगी उस स्पेस का, और सबस्कैपुलरिस जो है वो हमारे स्कैपुला के आगे की तरफ से ओरिजिन लेती है, मतलब एंटीरियर वाले पार्ट से ओरिजिन लेती है, तो ये जो है उसकी एंटीरियरली ये बाउंड्री बनाएगी उस स्पेस की। तो टेरिस माइनर या सबस्कैपुलरिस मैंने इसलिए दोनों को एक साथ लिखा है, और टेरिस मेजर। तो चार कौन कौन सी चीज़ें हो गई, तीन यहाँ पे मसल है, एक यहाँ पे बोन है। तो क्या क्या हो गया हमारे पास? Long head of triceps brachii हो गया, मीडियल एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमरस हो गया, टेरिस माइनर या फिर सबस्कैपुलरिस हो गया, और टेरिस मेजर हो गया। तो इन मसल्स के बीच में हमारे पास टोटल तीन स्पेसेस बनते हैं। अपर पार्ट में दो स्पेस होते हैं, लोअर पार्ट में एक स्पेस होता है। क्या अपर पार्ट क्या लोअर पार्ट सब समझ आएगा, बस दो मतलब दस सेकंड और रुक जाओ। अपर पार्ट में जो दो स्पेस बनते हैं वो कौन से होते हैं? लिटरली बात करें तो quadrangular space बनता है, लिटरली मतलब ह्यूमरस की तरफ, और मीडियली बात करें तो upper triangular space बनता है, मीडियली मतलब स्कैपुला की थोड़ी तरफ आए तो। और लोअर पार्ट में एक स्पेस बनता है वो है lower triangular space. तो यहाँ पे अगर आप एक चीज़ नोटिस करोगे तो यहाँ पे हमारे पास एक quadrangular space है मतलब इस शेप का, और दो हमारे पास ट्रायंगुलर शेप है मतलब ट्रायंगल जैसी शेप के। तो quadrangular space की टोटल चार बाउंड्रीज हमें देखने को मिलेंगी, क्वाड्रेंगुलर नाम से पता चल रहा है, और ट्रायंगुलर स्पेसेस की हमें टोटल तीन बाउंड्रीज देखने को मिलेंगी, जिसकी हम बात करने वाले हैं आगे वाले इस वीडियो के अंदर। तो अब इस वाले डायग्राम में ध्यान देना, इस वाले डायग्राम में आपको अच्छे से समझ आया जाएगा जो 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 चीज़ मैं बोला हूँ कि चार कौन कौन सी चीज़ें हैं जिस जिसके बीच में स्पेस बन रहे हैं और कौन कौन से स्पेस बन रहे हैं वो भी आपको दिखाई दे जाएंगे। तो अगर आप इस डायग्राम में ध्यान दो तो मैंने यहाँ ये वाला डायग्राम कहाँ से लिया गया, कैसे बताओगे कि ये आगे के आगे से पिक्चर ली गई है या पीछे से, ये कैसे बताओगे? तो मैंने बोला था आगे की तरफ हमारी सबस्कैपुलरिस मसल दिखेगी, टेरिस माइनर पीछे की तरफ दिखाई देगी। तो आगे की तरफ हमें यहाँ पे क्या दिखाई दे रही है, जो मसल है बड़ी सी, ये कौन सी मसल है? ये हमारे पास सबस्कैपुलरिस मसल, ठीक है। नहीं दिखाई दे रहा हो देखो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो जो ये बड़ी वाली मसल जो आपको दिखाई दे रही है पूरी, ये सबस्कैपुलरिस मसल है, ठीक है।
तो मैंने आपको टोटल चार चीज़ बोली थी, कौन कौन सी चीज़ें थी ध्यान देना इधर डायग्राम में, ठीक है, जहाँ जहाँ मार्क करूँ वहाँ पे ध्यान देना। ये जो आपको मैंने मसल बोली, जस्ट अ सेकेंड, ये जो मैंने मसल बोली ये कौन सी मसल होगी, सबस्कैपुलरिस। तो सबस्कैपुलरिस के इस वाले बॉर्डर पे ध्यान देना, ठीक है। ये सबस्कैपुलरिस का एक बॉर्डर हो गया, इसको मैं मार्क कर देता हूँ ग्रीन कलर से, ठीक है। तो ये हो गया सबस्कैपुलरिस का बॉर्डर, समझ आ गया। सबस्कैपुलरिस के बाद दूसरी मसल की बात चलें, दूसरी मसल की बात करें तो कौन सी थी, टेरिस मेजर एक थी, और कौन सी थी, long head of triceps brachii था। ये दो मसल्स और बची है हमारे पास। तो अब यहाँ पे मैं आपको टेरिस मेजर करूँगा, जो तो ये वाली जो मसल आपको दिखाई दे रही है, ये वाली, ये है टेरिस मेजर, ठीक है। जैसे नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है, एक सेकेंड। तो इस वाली मसल का अगर आप नाम देखोगे, इस वाली मसल का अगर आप नाम देखोगे, ये वाली मसल, तो इसका जो नाम है वो है टेरिस मेजर। देखो ये रहा, ये कौन सी मसल है, टेरिस मेजर मसल है। तो टेरिस मेजर की अगर मैं यहाँ पे बाउंड्री बनाऊँ यहाँ पे, तो ये हो गया टेरिस मेजर मसल की बाउंड्री, ठीक है। दूसरी चीज़ होगी हमारे पास। थर्ड अगर हम यहाँ पे बात करें तो थर्ड हमारे पास आ जाती है कौन सी, long head of triceps brachii. तो जो ये आपको लंबी सी दिखाई दे रही है यहाँ पे, ये वाली, ये हो गया long head of triceps brachii का एक साइड, और ये हो गई उसकी लेटरल साइड, एक मीडियल बॉर्डर साइड हो गई, एक लेटरल बॉर्डर या लेटरल साइड हो गई, ठीक है। तो ट्राइसेप्स ब्रेकाई को भी मैंने कर दिया। और चौथी चीज़ क्या थी, चौथी चीज़ हमारे पास थी ह्यूमरस। तो ह्यूमरस बोन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी, ये ह्यूमरस बोन है, तो इसकी बाउंड्री मैं यहाँ पे इस तरह से बना देता हूँ, ये हमारी हो गई ह्यूमरस बोन, ठीक है। ये ह्यूमरस बोन ऐसे प्रेजेंट है हमारे पास, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान दोगे तो इनके बीच में जो है हमें तीन स्पेसेस देखने को मिले। अब मैं एक एक करके तीनों स्पेस को कलर करने वाला हूँ, ठीक है। एक एक करके तीनों को कलर करूंगा मैं। तो एक को मैं रेड कलर से कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप ध्यान दोगे तो ये लेटरल साइड है, और ये कौन सी साइड होगी, ये होगी हमारे पास मीडियल साइड। क्यों? क्योंकि ह्यूमरस लेटरल साइड है, स्कैपुला मीडियल साइड है। तो अगर आप लेटरल साइड में देखोगे तो ऊपर की तरफ दो, मतलब ऊपर की तरफ दो स्पेस बने हैं। लेटरल साइड में एक ये वाला स्पेस हो गया, ये कौन सी शेप होगी, ये होगी क्वाड्रेंगुलर शेप, ठीक है। तो क्वाड्रेंगुलर शेप में हमें एक स्पेस मिल गया, क्या नाम बोला इसको, quadrangular space. कहाँ प्रेजेंट है, लेटरली प्रेजेंट है, कहाँ, अपर पार्ट में। अब दूसरे की बात करते हैं, तो दूसरा जो स्पेस हमें मिला इस तरफ, ये कैसी शेप बनी इसकी, ये बना ट्रायंगुलर शेप। कैसी शेप है इसकी, ट्रायंगुलर इन शेप। कहाँ प्रेजेंट है, अपर पार्ट में। तो अपर पार्ट में दो स्पेस मिले, लेटरली हमें कौन सा मिला, लेटरली हमें लेटरली हमें ये वाला मिला, इसको हमने quadrangular space बोला। मीडियली हमें ये वाला मिला, ये हमारा हो गया ट्रायंगुलर स्पेस, ठीक है। एक और स्पेस आपको छोटा सा दिखाई दे रहा होगा, ये देखो ये वाला स्पेस आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस वाले स्पेस को मैं कलर अगर यहाँ पे करूँ तो इस वाले स्पेस को मैं यहाँ पे करूँ green colour, light green colour. तो ये स्पेस क्या है, ये भी हमारे पास ट्रायंगुलर इन शेप है। ध्यान से देखो तीनों स्पेसेस को, ये हो गया quadrangular space, ये हो गया ट्राई upper triangular space, और ये वाला स्पेस ट्रायंगुलर है और नीचे की तरफ है, तो इसको हमने बोला lower triangular space. तो जिसको समझ नहीं आया हो तो एक बार दोबारा से पीछे करके देखना, सब समझ आ जाएगा। तो मैंने इसमें आपको पूरा ये चीज़ समझाने की कोशिश की है। अब मैं रब कर रहा हूँ तो आपको अच्छे से स्पेसेस भी दिखाई दे जाएंगे सारे।
तो कौन कौन से स्पेस हैं? ये upper triangular space, ये quadrangular space और ये lower triangular space. तीन स्पेस हमारे पास बन गए। किस किस के बीच में था? ये सबस्कैपुलरिस, ये टेरिस मेजर, ये हमारे पास हो गई ह्यूमरस बोन, और ये जो बन गया ये हो गया हमारे पास long head of triceps brachii. पीछे की तरफ से अगर हम देखें तो पीछे की तरफ से क्या फ़र्क पड़ेगा, आगे की तरफ सबस्कैपुलरिस था, पीछे सबस्कैपुलरिस दिखाई नहीं देगा, ये पीछे वाला डायग्राम है। तो यहाँ पे हमें टेरिस माइनर दिखाई देगी। तो ये जो मसल आपको दिखाई दे रही है ये टेरिस माइनर मसल है। तो यहाँ पे स्पेस आपको दिखाई दे रहे होंगे, ये quadrangular space है और ये lower triangular space है। upper triangular space इस डायग्राम में नहीं दिखाई दे रहा है, वो मैंने आपको आगे वाले आगे से जो डायग्राम देखा था, मतलब सामने से व्यू था, उसमें आपको दिखा दिया था। तो इसमें भी वही है quadrangular space, ये जो मसल है ये हो गया long head of triceps brachii, ये हो गया टेरिस माइनर और ये हो गया टेरिस मेजर। ठीक है, समझ आ गया होगा। अब इसी चीज़ को याद करने की जो बेस्ट ट्रिक जो मेरे को लगती है वो है ये वाली, ऐसे आपको याद रखना है। ठीक है, ये आपको बनाना है ऐसे, अपने उंगलियों में ऐसा बनाओ हैशटैग, इसी से आपको याद हो जाएगा सब कुछ जो आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो जैसे मैंने बनाया हुआ उसी तरह अपनी फिंगर्स को करो, आपको समझ आ जाएगा। क्योंकि मैं फ्रंट कैमरा से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उल्टा आपको दिखाई दे रहा होगा। आपके लेफ्ट हैंड से इस तरह करना है और राइट हैंड से ऊपर वाला करना है। ठीक है, इस तरह से करना है। तो मैंने इसमें इस आपको समझाने के लिए यहाँ पे इसलिए यही दिखाया मैंने कि अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे। तो मैंने जो रेड एरो कर रखी है इसमें मैं एक एक करके सबका नाम लिखूंगा। तो सबसे पहली बात, एम मतलब मीडियल, एल मतलब लेटरल। ठीक है, मीडियल साइड, लेटरल साइड। तो लंबी, लंबे वाली मतलब इस तरह से जो वर्टिकली अगर हम बात करें तो हमारे पास दो चीज़ें थी। वर्टिकली लेटरल साइड में क्या हो जाएगी, तो ये क्या होगी, ये हमारे पास हो गई ह्यूमरस। ठीक है, ह्यूमरस बोन हो गई। और जो दूसरी वर्टिकल जो थी वो एक मसल थी जिसका नाम है long head of triceps brachii, long head of triceps brachii. तो वर्टिकली हमारे पास दो चीज़ होगी, एक होगा ह्यूमरस, ह्यूमरस लेटरली हम लेके चलेंगे, और दूसरा हो गया long head of triceps brachii. Horizontally अगर हम बात करें तो हॉरिजॉन्टली जो ऊपर की तरफ है, ऊपर की तरफ टेरिस माइनर होती है, तो ऊपर की तरफ हमारी होगी टेरिस माइनर, नीचे की तरफ जो होगी वो होगी टेरिस मेजर। ऊपर की तरफ टेरिस माइनर लिखो या फिर इसको हम सबस्कैपुलरिस भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो ऊपर की तरफ जो मैंने यहाँ पे भी लिखता हूँ, दिखाई नहीं दे रहा होगा डायग्राम में, ये होगी टेरिस माइनर। ठीक है, तो हमारे पास क्या हो गया, वर्टिकली दो चीज़ हो गई, लेटरली ह्यूमरस हो गया, मीडियली हमारे पास हो गई कौन सी, long head of triceps brachii. Horizontally बात करें तो ऊपर की तरफ टेरिस माइनर, नीचे की तरफ टेरिस मेजर। इसी तरह से मसल्स का जो अलाइनमेंट था उसको ईजी बनाने के लिए ये तरीका है याद करने का। अब इसके बीच में अलग अलग स्पेसेस यहाँ पे बन गए हैं जो मैंने आपको दिखाया है। यहाँ पे नंबर वन मतलब ये quadrangular space है, मैंने बताया ऊपर की तरफ दो स्पेस होते हैं, एक नंबर वन और एक नंबर टू। नंबर वन जो है वो लेटरली होता है तो quadrangular space हो गया, नंबर टू जो है वो मीडियली है तो इसको हमने बोल दिया अपर ट्रायंगुलर। शेप भी देखो ट्रायंगुलर शेप, ये क्या होगी quadrangular space. नीचे की तरफ क्या हो गया lower triangular space. अब इनकी बाउंड्रीज भी मैं इसी डायग्राम में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा।
बहुत इजीली आपको समझ आ जाएगा। सबसे पहले चलते हैं quadrangular space की तरफ। तो ये हमारा हो गया quadrangular space, दिखाई दे रहा है, ट्रेस कर पा रहे हो, ये हमारा हो गया quadrangular space. इसकी एक एक करके सारी बाउंड्रीज करेंगे। मैंने आपको बताया ये लेटरल साइड है और ये मीडियल साइड है। ध्यान देना, जहाँ जहाँ मैं पेंसिल मतलब लेके जा रहा हूँ वहाँ ध्यान देना। ये लेटरल साइड, ये मीडियल साइड है। बाउंड्री कौन कौन सी होंगी quadrangular space की? चार बाउंड्री होंगी। क्वाड मतलब चार होता है, तो चार बाउंड्री है इसकी। लेटरली बाउंड्री कौन बना रहा है? लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? ह्यूमरस, ठीक है। तो lateral boundary is formed by the humerus. Humerus का कौन सा पार्ट, वो अभी थ्योरी पे आऊंगा तब बात करेंगे। Lateral boundary is formed by humerus. Medial boundary, medial boundary कौन बना रहा है? Long head of triceps brachii. Long head of triceps brachii का कौन सा बॉर्डर, कौन सी तरफ है ये बॉर्डर? Lateral border. तो lateral border of the long head of triceps brachii, ठीक है, समझ आ गया। दो बाउंड्रीज हो गई। Superior boundary, superior boundary is formed by teres minor. Trace करो, ऊपर की तरफ टेरिस माइनर है। टेरिस माइनर का कौन सा बॉर्डर? लोअर बॉर्डर। तो lower border of teres minor. Inferior boundary of quadrangular space is formed by कौन? Teres major. देखो ये जो है, मैं इस, वहां पे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, ये जो है ये टेरिस मेजर है, ठीक है। तो नीचे की तरफ हमारे पास टेरिस मेजर है, तो लोअर बाउंड्री कौन बना रहा है, इंफीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है quadrangular space का? Teres major. टेरिस मेजर का कौन सा बॉर्डर है ये? Upper border of teres major. तो quadrangular space की चारों बाउंड्री मैंने आपको बता दी, समझ आ गया। अब चलते हैं upper triangular space. Upper triangular space की सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है? Teres minor. कौन सा border? Lower border. Inferior boundary कौन बना रहा है? टेरिस मेजर। कौन सा border? Upper border. Lateral boundary कौन बना रहा है? क्या है ये, क्या है ये पूरी, क्या है ये? Long head of triceps brachii. तो लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? Medial border of long head of triceps brachii. समझ आ गया। इसका कोई लेटरल बाउंड्री नहीं होती है, सॉरी इसकी कोई मीडियल बाउंड्री नहीं होती, लेटरल बाउंड्री होती है। lower triangular space को ट्रेस करो। lower triangular space की सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है? टेरिस मेजर का लोअर बॉर्डर। उसकी मीडियल बाउंड्री कौन बना रहा है? Medial ना, lateral border of long head of triceps. ये long head of triceps है ना ये, इसका लेटरल बॉर्डर। और उसकी लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? ये क्या है? ह्यूमरस। तो lateral boundary is formed by humerus. तो तीनों की मैंने बाउंड्रीज भी बता दी। अब जो डायग्राम जो आपको एग्जाम में बना के आना है वो है ये वाला डायग्राम। तो आपको ये वाला diagram same to same as it is बनाना है। तो इसमें मैंने स्कैपुला दिखाई है, स्कैपुला दिखाई है मतलब ये कौन सी साइड हो गई, ये हो गई हमारे पास मीडियल साइड। और यहाँ पे ये कौन सी साइड हो गई, ये होगी लेटरल साइड, जहाँ पे ह्यूमरस बोन मैंने दिखाई है। तो अगर आप इस वाले डायग्राम में ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे स्कैपुला से क्या है, ये पीछे से है, ये कौन सा पार्ट है, पीछे से दिख रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे टेरिस माइनर दिखाई है, सबस्कैपुलरिस नहीं दिखाई। तो टेरिस माइनर ऊपर की तरफ, टेरिस मेजर नीचे की तरफ। फिर से देखो, इससे, अ, मतलब जो हैशटैग था ना, इससे अपने बनाते जाना। ऊपर की तरफ टेरिस माइनर, नीचे की तरफ टेरिस मेजर। हॉरिजॉन्टली होगी दो चीज़। वर्टिकली बात करें तो मीडियल साइड में लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप, ट्राइसेप्स और लेटरल साइड में ह्यूमरस।
ठीक है, तीन स्पेस बन गए, एक ये वाला स्पेस, एक ये वाला स्पेस और एक ये वाला स्पेस। quadrangular space, ये मैं कर रहा हूँ, ये quadrangular space, ये upper triangular space और ये lower triangular space. इससे भी आप बाउंड्रीज याद कर सकते हो, जो मैंने बाउंड्रीज अभी बताई हैं वो इससे भी आप याद कर सकते हो। तो बाउंड्रीज की बात करें, quadrangular space की बाउंड्रीज सुपीरियरली, तो quadrangular space की बात करें तो मैंने आपको बताया था पीछे की तरफ टेरिस माइनर होती है, आगे की तरफ टेरिस मेजर होती है। तो इसलिए यहाँ पे quadrangular space के लिए खासली वो सबस्कैपुलरिस हिस्सा लेती है उसमें। तो superior boundary of quadrangular space subscapularis बनाता है आगे की तरफ, आगे की तरफ से देखोगे तो सबस्कैपुलरिस उसकी बाउंड्री बनाएगा, पीछे से देखोगे तो inferior border of teres minor जो मैंने अभी आपको दिखाया था। और एक और इसकी बाउंड्री बनाता है सुपीरियर बाउंड्री, वो है कैप्सूल ऑफ शोल्डर जॉइंट। यहाँ ऊपर की तरफ कैप्सूल ऑफ शोल्डर जॉइंट भी प्रेजेंट होता है। ठीक है, इंफीरियर बाउंड्री की बात करें तो इंफीरियर बाउंड्री अभी मैंने बताया था नीचे की तरफ क्या होता है, नीचे की तरफ क्या था quadrangular space में, नीचे की तरफ क्या था, टेरिस माइनर। टेरिस माइनर की कौन सी बॉर्डर, अपर बॉर्डर, तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है superior border of teres major. ठीक है, उसके बाद मीडियल बाउंड्री कौन बना रहा है, मीडियल बाउंड्री बना रहा है lateral border of long head of triceps. चलो देख लो ये भी, मीडियल बाउंड्री मतलब ये वाली कौन बना रहा है, लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स का लेटरल बॉर्डर। ठीक है, लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है, ह्यूमरस। लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है, ह्यूमरस। ह्यूमरस की पार्टिकुलर बात करें कौन सा हिस्सा, surgical neck of the humerus. अब नेक्स्ट बात करते हैं कंटेंट। तो कंटेंट आपको इसमें से जो निकलता हुआ दिखाई दे रहा है वही कंटेंट हो गया इसका। तो यहाँ पे मैंने मार्किंग नहीं कर रखी है तो मैं एक बार मार्क भी करता चलता हूँ साथ के साथ। ये जो है ये है एक्सिलरी नर्व, ठीक है, ये हो गया एक्सिलरी नर्व। एक तो इसका कंटेंट हो गया हमारे पास एक्सिलरी नर्व, तो एक कंटेंट मैंने यहाँ पे लिख दिया एक्सिलरी नर्व। दूसरा जो है एक वेसल है, वो ये रेड कलर में और ब्लू कलर में दिखाई दे रही होंगी, दो चीज़ें हैं, तो इसको हम बोलते हैं पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल वेसल्स। मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं ज़्यादा वहाँ पे मार्क नहीं कर रहा डायग्राम में। तो कौन सी होगी, पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल वेसल्स। तो दो कंटेंट quadrangular space के ये क्यों हुए, क्योंकि मैंने आपको बताया था इसकी ये जो है सर्जिकल नेक ऑफ ह्यूमरस के पास प्रेजेंट होता है, surgical neck of the humerus. मैं डेल्टॉइड वाले पार्ट में भी बताया था, नेक ऑफ द ह्यूमरस के पार्ट के पास क्या प्रेजेंट होता है, दो वेसल्स होती हैं, पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल वेसल्स एक यहाँ पे होती है, एंटीरियर सर्कमफ्लेक्स भी होती है, बट वो इसकी अंदर से नहीं जा रही। ठीक है, स्पेस का मतलब क्या है, ये इसके नीचे अंदर वाले पार्ट से बाहर वाले पार्ट को जोड़ता है, मतलब मसल के नीचे वाले पार्ट को मसल के बाहर वाले पार्ट से जोड़ रहा है, तो वहाँ से नहीं जा रही है एंटीरियर सर्कमफ्लेक्स वाली, तो हमें हम क्या करें उसमें, तो दो चीज़ें जा रही हैं जो इसके अंदर कंटेंट बनाती हैं, एक एक्सिलरी नर्व वो भी सर्जिकल नेक ऑफ ह्यूमरस के पास घूमती है, और दूसरी पोस्टीरियर सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल वेसल्स। याद रह जाएगा, quadrangular space में दो चीज़ होती हैं, क्यों होती हैं वो सर्जिकल नेक ऑफ ह्यूमरस याद रखो, उससे याद रह जाएगी आपको। नेक्स्ट बात करते हैं upper triangular space के बारे में। तो upper triangular space की सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है, ये हो गया upper triangular space, इसकी सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है, सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है, टेरिस माइनर का लोअर बॉर्डर या इंफीरियर बॉर्डर। तो upper boundary formed by the superior boundary formed by the inferior border of teres minor. ठीक है, उसके बाद बात करें लेटरल बाउंड्री की, तो लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है, लेटरल मतलब ये वाली, ये कौन बना रहा है, लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स का मीडियल बॉर्डर। देखो ये लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स है ना, इसका ये वाला बॉर्डर, ये कौन सा बॉर्डर है, मीडियल बॉर्डर है, तो लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स का मीडियल बॉर्डर।
इंफीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है? टेरिस मेजर का अपर बॉर्डर या सुपीरियर बॉर्डर। तो inferior boundary is formed by the superior border of teres major. इसके अंदर आता क्या है? इसके अंदर से पास करता है सर्कमफ्लेक्स स्कैपुलर आर्टरी, ठीक है। तो मैं बाद में इस डायग्राम में मार्क कर दूंगा, इसकी जगह वेसल्स भी लिख सकते हो, ठीक है। तो हो गया upper triangular space. अब lower triangular space की बात करें तो lower triangular space की भी हमारे पास तीन बाउंड्री होंगी, ट्रायंगल है तो तीन ही बाउंड्री होंगी, मीडियल, लेटरल, सुपीरियर। तो lower triangular space पे चलते हैं। ये lower triangular space है, इसकी मीडियल बाउंड्री कौन बना रहा है? मीडियल बाउंड्री कौन बना रहा है? Long head of triceps brachii का कौन सा पार्ट है ये? ये, ये लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स का कौन सा बॉर्डर है? लेटरल बॉर्डर है, ठीक है। तो लॉन्ग हेड ऑफ ट्राइसेप्स का लेटरल बॉर्डर यहाँ पे इसका वो बना रहा है मीडियल बाउंड्री। इसी तरह लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? लेटरल बाउंड्री कौन बना रहा है? ह्यूमरस बोन। तो यहाँ पे मैंने ह्यूमरस का मीडियल बॉर्डर लिखा, मीडियल बॉर्डर ही बना रहा हूँ, ऑब्वियस सी बात है। सुपीरियर बाउंड्री कौन बना रहा है? Lower border of teres major. तो superior boundary is formed by lower border of teres major. Contents की बात करें तो इसके कंटेंट्स यहाँ पे आते हैं। तो अगर आपको पता हो जो ह्यूमरस जो बोन होती है हमारी, तो ह्यूमरस बोन में जब, जब आप देखोगे तो रेडियल ग्रूव होता है जहाँ से रेडियल नर्व पास करती है। तो lower triangular space कहाँ प्रेजेंट है? अगर आप lower triangular space को देखोगे, जैसे quadrangular space कहाँ प्रेजेंट है? नेक ऑफ द ह्यूमरस के पास। इसी तरह lower triangular space जो है वो शेफ्ट ऑफ द ह्यूमरस के पास होता है, जहाँ से रेडियल ग्रूव होता है, रेडियल नर्व वहाँ से पास करती है। तो रेडियल नर्व यहाँ से निकल के इस तरह से बोन के अराउंड घूमती है, तो इसका कंटेंट बनाती है वो। Lower triangular space में आपको क्या देखने को मिलता है? रेडियल नर्व देखने को मिलती है। उसके अलावा वेसल्स देखने को मिलती है, वो है प्रोफंडा ब्रेकाई वेसल, जो किसकी है? ब्रेकियल आर्टरी की ब्रांच है। तो radial nerve and profunda brachii vessels, artery और वेन दोनों। तो यहाँ पे डायग्राम में भी आप देख पाओगे, तो ये येलो कलर में हो गया नर्व, रेड कलर में हो गया आर्टरी और ब्लू कलर में हो गया वेन। तो कौन कौन सी होगी? Profunda brachii vessels and radial nerve. तो मैंने तीनों का रीजन बता दिया, बस आपको upper triangular space का कंटेंट याद रखना है। उसके अलावा क्वाड्रेंगुलर और lower triangular आपको याद रह जाएगा। क्यों? क्योंकि quadrangular neck of the humerus के पास था तो एक्सिलरी नर्व आएगी और वहाँ पे कौन सी आर्टरी होती है? Posterior circumflex humeral vessels, artery vein दोनों, ठीक है। और lower triangular कैसे याद रहेगा? वो शेफ्ट ऑफ द ह्यूमरस के पास है, तो वहाँ पे रेडियल नर्व उसका कंटेंट बनेगा, और दूसरा प्रोफंडा ब्रेकाई वेसल्स, वो ब्रांच भी मतलब ब्रेकियल आर्टरी वहीं पे वो प्रोफंडा ब्रेकाई वेसल मतलब आर्टरी की ब्रांच मतलब निकलती है उससे, प्रोफंडा ब्रेकाई ब्रेकियल आर्टरी से वहीं से निकलती है। तो ये हमने बात की यहाँ पे intermuscular spaces. आई होप आपको समझ आ जाएगा, आ गया होगा। अगर नहीं आया हो तो बता देना, फिर से मैं और अच्छे समझाने की कोशिश कर दूंगा। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को LIKE करना, चैनल को SUBSCRIBE करना, वीडियो को SHARE कर देना, और, और ऐसी वीडियोस के लिए please subscribe to essentials of medical science. Thank you so much for watching. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।